आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रतेश में पंजाब नेशनल बैंक्स की ब्रांचिस में ग्लास फोर के पदों पर होने वली भरतियों की वीडियो को लाइक नी किया तो लाइक कर लीजएगा अगर बात करें यहाँ पर आज की ज़ाब नाटिफिकेशन की तो हिमाशल प्रतेश में पंजाब नेशनल बैंक्स की ब्रांचिज में क्लास फोर के पद भरे चाने वाले हैं और ये पद भरे जाएंगे सरकेल ओफिस शिमला में और ये दो डिस्ट्रिक में पद भरे जाएंगे शिमला और किनौर में कुलमिला के पांच पद यहां पर रहने वाले हैं पार टाइम स्वीपर्स के शिमला में तीन पद भरे जाएंगे एक पद स्ट के लिए रिजर्व र अगर आप अनपड भी है तो भी आप इसके लिए अपना आप इतन कर सकते हैं लेकिन आप दसवी पास से ज़्यादा नहीं होने चाहिए अगर आप इसके लिए अपना आप इतन करना चाहते हैं तो आप अपना एर्थ का सर्टिफिकेट या आप कुछ भी सेंड ना करें इसके लिए आपकी एश कम से कम 18 वर्ष होने चाहिए और आपके मैक्सिमम एश यहां पर 24 वर्ष रहने वाली है आपकी एश कल्कुलेट होगी 1 जनवरी 2021 को अगर आप आते हो S.E.S.T. में तो आपको यहां पर 5 वर्ष का एश रिलाक्षेशन दिया चाहेगा अब यहां पर बात करते हैं कि आपको कवर कैसे आप इदन करना है तो देखिए आपको आप इदन करना होगा 17 मार्ष 2021 तक अड्रेस रहेगा सर्किल हैट पंजाब नेशनल बैंक सर्किल ओफिस दा मौल शिमला 171001 यह आपका अड्रेस रहेगा और यह आपकी नोटिफिकेशन यहां पर है और अगर बात करें अप्लिकेशन फॉर्मट की तो यह रहा आपका अप्लिकेशन फॉर्म को टाइप कर सकते हैं या आप टाइप करवा सकते हैं साइवर कैफे में जाकर अगर बात करें यहां पर selection process के तो देखें यहां पर आपका ना तो कोई test होगा और ना ही कोई आपका यहां पर interview होने वाला है यहां पर वो खुद decide करेंगे जिनोंने मतलब कि आपको recruit करना है पंजाब national bank ने कैसे आपको यहां पर recruit करेंगे और आप apply करके रखेंगे और apply करने के बाद उनका जो circle office है वहां पर यह list लगा लेंगे selected candidate की selection process क्या रहेगा यह और उने साफ साफ नहीं बता है क्योंकि यहां अगर merit की बात कर तो merit कैसे होगी कैसे बनेगी यह भी नहीं बताया क्योंकि यहां पर तो कहा गया कि अगर आप अनपड़ भी है या अगर आप दस्वी पास नहीं है तो भी आप इसके लिए अभी दिन कर सकते हैं for more information आप contact कर सकते हैं circle office शिमला की कैसा result कब और कैसे आने वाला है तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही